सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के समय में बात करने वाले हैं कि आप Aadhar Card Se UPI pin को आप सेट कैसे करेंगे। तो गाइस अगर आप अपने Aadhar Card से अपने UPI pin को आप सेट करना चाहते हैं तो आप इजीली कैसे करेंगे। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आप अपने Aadhar Card से अपने UPI pin को आप कैसे बनाएंगे या अपने UPI pin को आप सेट कैसे करेंगे। तो आपको अपने Aadhar Card Se UPI pin set करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सबसे पहले इस यूट्यूब चैनल को आपको सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करने के बाद में आपको सिंपली अपने प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद में आपको अपने Aadhar Card Se UPI pin set करने के लिए गाइस आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा, जिस एप्लीकेशन का नाम है यहाँ पे भीम एप्लीकेशन। तो आपको सिंपली सर्च बार पे क्लिक करना है। सर्च बार पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे टाइप कर देना है भीम एप्लीकेशन। यहाँ पे भीम मेकिंग इंडिया कैशलेस, आपको इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद में आपको सिंपली ओपन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये जो एप्लीकेशन है आपके फ़ोन में इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे कुछ देर तक यहाँ पे लोडिंग लेगा। उसके बाद में आपको यहाँ पे लैंग्वेज चूज करने का ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ से अपना लैंग्वेज चूज करना है। लैंग्वेज चूज करने के बाद में आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो आपको यहाँ पे अलाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना। आप जैसे अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे उसके बाद में अब आपके सामने यहाँ पे वेरीफाई your number, तो आपको अपना सिम कार्ड चूज करना है कि आपके सिम किस सिम कार्ड से आपका बैंक अकाउंट रजिस्टर्ड है, आपका बैंक अकाउंट लिंक है, तो अपना सिम कार्ड आपको चूज कर लेना। चूज करने के बाद में आपको सिंपली यहाँ पे कंफर्म सिम और यहाँ पे you have select SIM Airtel do you want to proceed, आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। तो आप जैसे प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे तो आपका यहाँ पे वेरिफिकेशन होगा। आपको जो वेरिफिकेशन होगा तीन स्टेप में होगा, यहाँ पे दो स्टेप हो चुका है। तो जैसे आपका यहाँ पे वेरिफिकेशन हो जाएगा उसके बाद में आपके सामने अगला इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पे तीनों वेरिफिकेशन हो चुका है। अब आपको सिंपली वेट करना पड़ेगा। उसके बाद में जब आपके सामने अगला इंटरफेस इस तरीके से ओपन होकर के आ चुका है तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ से अपना पासकोड डाल देना है। पासकोड डालने के बाद में अब आपका यहाँ पे देख सकते हैं आपका भीम एप्लीकेशन ऐसे पूरी तरीके से बन चुका है। आपका भीम एप्लीकेशन ऐसे पूरी तरीके से ओपन हो चुका है। अब आपको सिंपली क्या करना पड़ेगा, आपको सिंपली यहाँ इसको स्किप कर देना। स्किप करने के बाद में आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। अब जैसे यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो अब आपके भीम एप्लीकेशन में अगर कोई बैंक अकाउंट लिंक होगा तो यहाँ पे ओपन होकर के आ जाएगा। अगर कोई बैंक अकाउंट लिंक नहीं है तो इस तरीके से ऑप्शन ओपन ओपन होकर के नहीं आएगा, सिंपली इस तरीके से ऑप्शन ओपन होकर के आ जाएगा। तो आपको सिंपली क्या करना पड़ेगा, अगर आपके भीम एप्लीकेशन में बैंक अकाउंट लिंक है तो बढ़िया, अगर आपके भीम एप्लीकेशन में बैंक अकाउंट लिंक नहीं है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको simply search by bank search by bank पे क्लिक करना है। अब आप अपने जिस बैंक का Aadhar Card Se UPI pin set करना चाहते हैं, Aadhar Card Se UPI pin बनाना चाहते हैं, अपने उस बैंक का नाम आपको यहाँ पे सर्च करना पड़ेगा। तो जैसे मेरा जो बैंक है यहाँ पे केनरा बैंक है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, क्योंकि अभी केनरा बैंक में आधार यूपीआई ऑप्शन आया तो हम क्या करेंगे, केनरा बैंक में आधार यूपीआई सेट करके आपको दिखाने वाले हैं। सिंपल आपको इस बैंक पे क्लिक करना है। इस बैंक पे क्लिक करने के बाद में आपको सिंपली इस बैंक पे टाइप करना है। इस बैंक पे टाइप करने के बाद में आपको कुछ सेकंड तक वेट करना पड़ेगा। उसके बाद में आपका जो बैंक अकाउंट है आपके भीम एप्लीकेशन में इस तरीके से ऐड हो जाएगा। जब आपका भीम एप्लीकेशन में बैंक अकाउंट इस तरीके से ऐड हो जाएगा, सिंपली आपको इस टिक वाले बटन पर क्लिक करना है। टिक वाले बटन पे क्लिक करने के बाद में आपको सिंपली अपने यस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, आपका बैंक अकाउंट आपके भीम एप्लीकेशन में सक्सेसफुली लिंक हो चुका है, सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। अब आपको सिंपली इस बैंक पे क्लिक करना है। बैंक पे क्लिक करने के बाद में आपको सिंपली यहाँ पे एक ऑप्शन होगा फॉरगेट यूपीआई पिन का, तो आपको फॉरगेट यूपीआई, तो गाइस जैसे आप फॉरगेट यूपीआई वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे उसके बाद में गाइस अब आपके सामने इस तरह का डिटेल्स ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पे set UPI pin Canara bank और यहाँ पे choose option set UPI pin debit card और आधार नंबर का ऑप्शन हो रहा है। तो आपको अगर अपना यूपीआई पिन आप सेट करना चाहते हैं तो आपको सिंपली आधार नंबर चूज करना, आप अपने आधार नंबर के थ्रू अपने यूपीआई पिन को आप यहाँ से सेट कर पाएंगे। आपके आधार के थ्रू एक ओटीपी आएगा, आपके बैंक के थ्रू एक ओटीपी आएगा और आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। तो आप तीनों ओटीपी यहाँ पे डालेंगे तो आपका वहाँ पे यूपीआई पिन सेट हो जाएगा। आप वहाँ से यूपीआई पिन आप बना सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। तो इस तरीके से आप अपने Aadhar Card से अपने यूपीआई पिन को सेट कर सकते हैं। यहाँ पे देखते हैं आपको आधार वाला ऑप्शन आपको दिखा दें तो इस तरीके से अपने Aadhar Card से आप यूपीआई पिन को इजीली सेट कर सकते हैं। सो आशा करते हैं कि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ दोस्तों आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरे नए नए वीडियो की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलेगा इस मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।